नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। लोकसभा की 543 सीटों पर हुए मतदान के जो वोटिंग के आंकड़े हैं वो आज सामने आ रहे हैं। चुनाव नतीजे जिस तरीके से सामने आ रहे हैं, जाहिर तौर पर इंडी अलायंस की परेशानी बढ़ा रहे हैं और लगातार हमने पोस्टल बैलेट के आंकड़े आपको बताए हैं, लेकिन उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ India की साइट पर आंकड़े क्या कहते हैं, आखिर क्या नतीजे जो है वो इलेक्शन कमीशन की साइट पर है, ये मैं आपको आ, इस पूरी खबर में बताऊंगी। दरअसल जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये स्क्रीन पर इलेक्शन कमीशन ऑफ India की जो है वेबसाइट है, जिस पर ये विस्तार से बताया गया है कि आखिर कितनी सीट पर कौन सी पार्टी आगे चल रही है। टोटल सीट की अगर बात की जाए तो 543 जो मैंने आपको बताया उन सीटों पर वोटिंग हुई है और कितनी सीट पर कौन सी पार्टी आगे चल रही है, ये पार्टी वाइज रिजल्ट जो है इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पर लगातार जो है अपडेट कर रहा है इलेक्शन कमीशन। और अभी की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी यानी BJP जो है वो तिरसठ सीट पर लीड कर रही है। टोटल चौसठ जो सीटें हैं उस पर दरअसल गिनती चल रही है, ईवीएम खुल चुके हैं और उसमें से तिरसठ यानी 63 सीट्स जो हैं उस पर BJP लीड कर रही है, आगे चल रही है और एक सीट BJP जीत चुकी है अभी तक। ये भी अब क्लियर हो चुका है इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर कि एक सीट BJP ने अपने खाते में डाल ली है। ये जीत जो है पहली बड़ी जीत BJP की हो चुकी है। इसके अलावा बात करें इंडियन नेशनल Congress यानी Congress पार्टी की, तो 20 सीटों पर दरअसल जो काउंटिंग चल रही है उसमें से 20 की 20 सीटों पर Congress लीड कर रही है। लेकिन ये जो अंतर है यानी 63 और 20 का अंतर जो है ये काफी ज्यादा है। अगर देखा जाए ये Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, प्रियंका गांधी वाड्रा, मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए कहीं ना कहीं एक हैरान कर देने वाले आंकड़े हैं। तो लगातार जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर आंकड़े अपलोड हो रहे हैं उसमें भी लगातार फेरबदल जो है देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी तक एक ही सीट पर BJP ने जीत हासिल की है, 63 सीट्स पर लीड कर रही है पार्टी। इसके अलावा Congress पार्टी जो 20 सीटों पर लीड कर रही है। वहीं बात करें aam aadmi party की, जो नतीजे 543 सीटों के सामने आ रहे हैं, Arvind Kejriwal फिर से जेल जा चुके हैं। aam aadmi party फिलहाल 5 सीट पर लीड कर रही है, ये जानकारी इलेक्शन कमीशन ने दी है। इसके अलावा बात अगर समाजवादी पार्टी की की जाए तो कुल 5 सीट पर लीड कर रही है। वहीं तेलुगु देशम पार्टी जो कि 3 सीट पर लीड कर रही है, यानी अब तक एक भी सीट जो है इन पार्टी ने नहीं जीती है, लेकिन BJP ने अपने खाते में एक जीत जो है वो अभी तक डाल ली है।
ईवीएम खुल चुके हैं। ये ईवीएम की काउंटिंग के आंकड़े हैं जो कि इलेक्शन कमीशन लगातार अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर रहा है। जनता दल सेकुलर यानी जेडीएस दो सीट पर लीड कर रही है, टोटल टू सीट्स हैं और उन पर ही लीड कर रही है। इसके अलावा हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा एक सीट, यानी हर एक पार्टी के जो आंकड़े हैं वो दरअसल इलेक्शन कमीशन ने दिए हैं। नागा पीपल्स फ्रंट जो कि एक सीट पर लीड कर रही है। तो ये तमाम पार्टी है जो कि चुनाव लड़ रही थी, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो आंकड़ा है वो है Bharatiya Janata party, Indian National Congress, aam aadmi party और समाजवादी पार्टी का, जो कि इंडी अलायंस में पार्टियां साथ हैं। लेकिन किस तरीके से BJP जहां 63 सीट्स पर लीड कर रही है इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में, तो वहीं Congress सिर्फ 20 सीट्स पर लीड कर रही है। तो ऐसे में अंतर आप देख सकते हैं और उसमें से BJP ने एक सीट जो है वो अपने खाते में डाल ली है। तो ये फिलहाल इलेक्शन कमीशन के आंकड़े हैं। और इन सीट्स पर अगर बात की जाए, चाहे BJP जो कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah जो हैं गुजरात से चुनाव लड़े, वहां से दरअसल वो अपनी सीट से काफी बड़े मार्जिन से आगे चल रहे हैं। फिर चाहे बात करें जम्मू कश्मीर की, जम्मू कश्मीर में कहीं ना कहीं बड़ा उलटफेर होता नजर आ रहा है, क्योंकि महबूब मुफ्ती से लेकर जो उमर अब्दुल्ला हैं वो पीछे चल रहे हैं, ऐसी जानकारी सामने आई है। वहीं पर यूपी की जो 48 सीट्स हैं उस पर BJP आगे चल रही है, ये दरअसल जानकारी जो है लगातार सामने आ रही है। तो कुल मिलाकर ये पार्टी वाइज रिजल्ट हैं जो इलेक्शन कमीशन ने साझा किए हैं, लेकिन ये रिजल्ट जो है अभी आने वाले कुछ और वक्त में स्पष्ट हो जाएगा कि किसके खाते में कितनी सीटें आ जाएंगी। लेकिन फिलहाल इलेक्शन कमीशन लगातार जो है अपनी वेबसाइट को अपडेट कर रहा है और नए जो रिजल्ट्स हैं वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहे हैं। आप देख सकते हैं कि लगातार जो सीटों की संख्या है BJP के पक्ष में वो बढ़ रही है। अभी आप देख सकते हैं कि जब मैंने इसको अपडेट किया है तो कितनी सीट्स जो हैं BJP के खाते में जो जिस पर BJP लीड कर रही है 75 पहुंच चुका है, यानी 75 सीट्स पर BJP लीड कर रही है। जब ईवीएम में वोटों की गिनती शुरू हुई है वही एक सीट्स पर जीत चुकी है, Congress 25 पर पहुंच चुकी है। तो ये लगातार जो है सीटों में जाहिर तौर पर फेरबदल देखने को मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं जो एग्जिट पोल के नतीजे थे कहीं ना कहीं BJP ने रुझानों में उन्हें छू लिया है और ये अपने आप में विपक्ष के लिए बहुत ज्यादा हैरान कर देने वाली, परेशान कर देने वाली खबर है। अब इसके बाद विपक्ष किस तरीके से इन नतीजों को लेकर जो है अपना रिएक्शन देगा ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि एग्जिट पोल को नकारा है तो जाहिर तौर पर हार का ठीकरा ईवीएम पर भी फोड़ सकता है विपक्ष, ऐसा अनुमान पहले से ही जाहिर किया गया है, क्योंकि विपक्ष ये हमेशा से करता रहा है। लगातार जो है आंकड़े बदल रहे हैं, लेकिन बात अगर BJP की की जाए तो Delhi में सात सीटें हैं लोकसभा की और सात की सात सीटों पर जो है BJP आगे चल रही है। इसके अलावा फिर चाहे बात हरियाणा की की जाए या फिर पंजाब की की जाए, तमाम महत्वपूर्ण सीटें हैं जहां पर BJP लगातार जो है बढ़त बनाए हुए है। तो ऐसे में कई महत्वपूर्ण स्टेट्स हैं जहां कहीं ना कहीं BJP की सीटों पर निगाहें थी कि आखिर क्या BJP इस पर जो है जीत हासिल कर पाएगी। पश्चिम बंगाल में लगातार जिस तरीके से बढ़त बनाए हुए हैं, तो अपने आप में ये जो जादुई आंकड़ा 400 का है, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने 400 पार का नारा दिया है। हालांकि ये तो आने वाले वक्त में देखना होगा, लेकिन फिलहाल आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो vote share, party wise vote share आ रहा है नजर, उसमें भी आप देख सकते हैं कि जो BJP का जो भगवा है वो कहीं ना कहीं ज्यादा दिखाई पड़ रहा है। आप देख सकते हैं इस पूरे ग्राफ को कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi की जो रैलियां हुई, जो रोड शोज हुए, उनका असर पूरी तरीके से जनता के बीच जो है वो फिलहाल देखने को मिल रहा है और ये विपक्ष के लिए बहुत बड़े झटके के तौर पर माना जा रहा है। तो जब हम बात इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट की कर रहे हैं, जहां पर एक्चुअल जो आंकड़े हैं इस रिजल्ट से जुड़े हुए पांच सीटों के लोकसभा की, वो सामने आएंगे, तो जाहिर तौर पर स्टेट वाइज जो है वो भी तमाम जो आंकड़े हैं इलेक्शन कमीशन की ओर से दिए जा रहे हैं। बात अगर करें बिहार की, तो बिहार में आप देखेंगे कि जेडीयू दो और वहीं BJP दो, एचएमएस एक सीट। तो बात अगर बिहार की की जाए तो बिहार में जो अभी तक कहीं ना कहीं जो आंकड़े सामने आ रहे हैं, जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं, उसके मुताबिक जेडीयू जनता दल यूनाइटेड जो है दो सीट्स पर आगे चल रही है, BJP दो, एचएमएस एक। तो इस तरीके से जो स्टेट वाइज जो रिजल्ट है वो भी इलेक्शन कमीशन की जो वेबसाइट है वहां पर आपको देखने को मिलेंगे। जिस तरीके से BJP जो है लीड कर रही है, जेडीयू लीड कर रही है। देखने वाली बात यह है कि आरजेडी अभी तक दूर दूर तक नजर नहीं आ रही है। जिस तरीके से तेजस्वी यादव ने तमाम रैलियां की हैं, जिस तरीके से उनकी जो बहन है उन्होंने रैलियां की है, लालू प्रसाद यादव के बयान सामने आए हैं आरक्षण को लेकर, उसका कोई असर जो है वो फिलहाल बिहार के इस रिजल्ट ट्रेंड्स में नहीं देखने को मिल रहा है। तो कुल मिलाकर कुछ इस तरीके के आंकड़े हैं। इस इसके अलावा बात करें उत्तर प्रदेश की, तो इलेक्शन कमीशन जिस तरीके से लगातार रिजल्ट जो है वो जारी कर रहा है, जो आंकड़े हैं वो साझा कर रहा है, तो उसके मुताबिक उत्तर प्रदेश की जो टोटल 80 सीट्स हैं उसमें जो फिलहाल काउंटिंग चल रही है उसमें समाजवादी पार्टी 15 सीट्स पर लीड कर रही है, BJP 9, Congress 3 और एएसपी के आर 1 सीट्स। तो ये फिलहाल इलेक्शन कमीशन पर उत्तर प्रदेश के आंकड़े हैं। और वहीं अगर बात दूसरे स्टेट की की जाए तो आप देखेंगे कि लगातार जो है, जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं, जो फिलहाल आंकड़े सामने आ रहे हैं, कई स्टेट वाइज जो रिजल्ट है वो भी इलेक्शन कमीशन साझा कर रहा है। कई महत्वपूर्ण सीटें हैं जिस पर BJP लीड कर रही है तो कहीं पर विपक्ष भी लीड करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन बात करें राजधानी Delhi की, जहां पर सात की सात सीटें जो हैं वो काफी महत्वपूर्ण मानी जा रही है, जहां पर हालांकि जो रुझान सामने आए थे सात सीटों पर BJP लीड कर रही है, लेकिन इलेक्शन कमीशन का जो रिजल्ट है, जो आंकड़े हैं वो क्या कहते हैं। दरअसल BJP जो है तीन सीट पर राजधानी Delhi में लीड कर रही है, Congress पार्टी एक और aam aadmi party एक सीट पर लीड कर रही है। तो ये स्टेट वाइज जो इलेक्शन कमीशन के रिजल्ट हैं वो भी मैंने आपको बताए हैं। लेकिन फिलहाल जो है ये रिजल्ट जो सामने आ रहे हैं, ईवीएम में जिस तरीके से वोटों की गिनती चल रही है, आ, हम देखेंगे कि कुछ वक्त बाद ये रिजल्ट जो है आ, काफी बदलते नजर आ सकते हैं। लेकिन BJP जिस मार्जिन से लीड कर रही है, ऐसे में ये साफ हो चुका है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi का जादू कहीं ना कहीं देश में देखने को एक बार फिर से मिल रहा है। लेकिन नजरें इस बात पर भी रहेंगी कि India अलायंस के खाते में कितनी सीटें जाएंगी। फिलहाल आपकी इस पूरे खबर को लेकर, इस पूरे रिजल्ट को लेकर क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।